दोस्तों अगर आप भी Paytm Payments Bank इस्तिमार करते हैं इसका statement आप मंगाना चाहते हैं तो simple step से सबसे पहले Paytm application open कर लीजिए कुछ इस तरीके से open हो जाएगी यहाँ पर जाने के बाद आपको देखिए ऊपर UTI मेने transfer का option मिलेगा और उसके just नीचे में My Paytm का option मिलेगा पासकोड है वो डाल करके आप अंदर चले जाएगी थोड़ा नीचे की तरफ ड्रैक करेंगे तो आपको पता चलेगा की request statement का option यहाँ पर दिया गया है अब यह tab आप जैसे करते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले time period आपको select करना होगा मैं कर लेता हूं one month का इसके पर simply link भीजी जाएगी जिससे आप PDF डाउनलोड कर सकते हो और email पर आपको भेज दी जाएगी पूरी की पूरी PDF डाउनलोड कर लेना दोनों चीज में करता हूं अगर आपको email ID यहाँ से change करनी है तो simply एक तरीका है change का button दबाईए और यहाँ पर edit कर दीजे और अपना pin डा करके उसको edit कर दो उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगी आपकी statement दोलों चीज में try करता हूं अपसे बहले SMS पर मंगाते है SMS का में मटन दबाता हूं request statement करता हूं और देखिए बोल रहा है you will receive an SMS with URL to your statement for the requested period हम करेंगे ओके ड्रैक करता हूं और आप देखते एक message मुझ यहाँ से बता चलेगा account number आपका password है तो account number हम डाल देते हैं open और यह देखिए account number डालते ही पूरी की पूरी statement हमें मिल चुकी है एक महीने की क्या क्या transactions हुए है opening balance कितना था यह सारी चीज़े अब अगर मैं email पर चाहूं तो मैं email पर tap करूंगा request statement करूंगा और देखिए इन payments bank statement इतने तारीक तक से इतने तारीक तक की है आज 5 दिसंबर है तो 4 दिसंबर तक की नोने हमें भेज दी है मैं नीचे ड्राइक करूंगा देखिए मेरी statement है same चीज आपको download कर लेनी है यहां से जैसी download हो जाता है आप इस पर tap करेंगे tap करने का ड्राइवर PDF में खोल लेंग